जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो Terminology वाला पार्ट हम लोगों का चल रहा है। Terminology में कई सारे टॉपिक हम लोग कवर कर चुके हैं, जिनमें सबसे पहला आपका व्यापार, बिजनेस जिसे आप कहते हो, फाइनेंशियल ईयर क्या होता है, प्रोपराइटर क्या होता है, कैपिटल क्या होता है, कैपिटल के टाइप क्या होते हैं, ट्रांजैक्शंस क्या होते हैं, इनके टाइप क्या होते हैं, गुड्स क्या होता है, गुड्स क्या होता है, फिर परचेज़ क्या होता है, सेल क्या होता है, purchase return, sale return, debtor, creditor, drawing, depreciation, loan, loan के टाइप जिसमें हमने दो तरीके के लोन को देखा था, एक आपका सिक्योर्ड लोन था और एक आपका अनसिक्योर्ड लोन था। देन उसके बाद अगला आपका लाइबिलिटी दो तरीके की थी, एक करंट लाइबिलिटी थी, एक आपकी फिक्स लाइबिलिटी थी। देन उसके बाद आपका रेवेन्यू आपने देखा था, इनकम आपने देखा था, इनकम के आपने टाइप देखे थे जिसमें आपका डायरेक्ट इनकम और आपका इनडायरेक्ट इनकम था। फिर प्रॉफिट आपने देखा जिसमें आपने ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट के बारे में समझा। अरे इसी को अगर हम कन्वर्ट कर दें तो आपका ग्रॉस लॉस और नेट लॉस आपका आ जाता था। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमने देखी। साथ ही साथ एक्सपेंस के बारे में भी हमने जाना। एक्सपेंस को हम दो कैटेगरी में बांटते थे, एक आपका डायरेक्ट एक्सपेंस होता था और एक आपका क्या होता था, इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता था। तो मैंने आपको बताया था कि जो आपके डायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं वो उनके बिना आपका काम नहीं होगा, और जो इनडायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं वो जो सिर्फ आपको क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं। इनडायरेक्ट एक्सपेंस जो आपको क्या करते हैं बेटा, सपोर्ट करते हैं। ठीक है, फिर लॉसेस के बारे में हमने देखा, तो लॉसेस तो मैंने आपको बता दिया था, एक आपका ग्रॉस लॉस और एक आपका क्या था, नेट लॉस था। ठीक है, कुछ और बातें यहाँ पे हम कर लेते हैं, ज़रा लिखिए ज़रा बेटा सभी लोग, how to calculate cost of goods, how to calculate, how to calculate cost of goods, जिसे आप बेटा सी ओ जी एस भी कहते हो। ठीक है, जिसे आप क्या कहते हो, सी ओ जी एस कहते हैं, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कहते हैं। ठीक है, ध्यान देंगे, जब आप कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड की बात करते हो तो देखो cost of goods sold, cost of goods sold, ध्यान देंगे, आप दो तरीके से कैलकुलेट करते हो, या हम ये कहें कि हम दो पॉइंट ऑफ व्यू से कैलकुलेट कर सकते हैं। एक हमारा फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू होता है, या जिसे हम financial accounting point of view कहते हैं, Financial accounting, financial account, accounting point of view, और एक जिसे हम कहते हैं आपका बेटा cost accounting point of view. ध्यान से सुनिए, अब आप ग्रेजुएशन के छात्र हैं तो सी ओ जी एस का अगर आप फॉर्मूला ये कह देंगे कि sir opening stock plus net purchase plus आपका क्या, net purchase plus direct expenses, direct expenses minus closing stock, ठीक है, माइनस क्लोजिंग स्टॉक। तो अगर आप इस तरीके का फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हैं तो आप एक तरीके से सही भी हो, गलत नहीं हो। लेकिन अगर आपसे ये कह दिया जाए कि ज़रा बताओ कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आप कैलकुलेट करो लेकिन कॉस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये जो फॉर्मूला आपकी स्क्रीन पे है ये फाइनेंशियल के पॉइंट ऑफ व्यू पे 100% राइट है, लेकिन अगर कॉस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू पे अगर आप बात करेंगे बेटा तो ये फॉर्मूला पूरी तरीके से गलत है, पूरी तरीके से क्या है, गलत है। तो सर सही क्या होगा? तो इसके लिए आपको थोड़ा सा पेशेंस होकर एक छोटा सा डायग्राम देखना पड़ेगा और फिर उस डायग्राम के अनुसार हम आपको cost of goods sold calculate करना सिखाएंगे। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब ध्यान दीजिए, जब हम cost accounting की बात करते हैं बेटा, क्योंकि देखो आप लोगों ने cost, uh, branch of the accounting भी पढ़ा है, तो ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग में एक पोर्शन आपका क्या था, cost accounting भी था। याद था कि नहीं, याद है कि नहीं याद है? अगर मैं आपसे पूछूं कि ज़रा बताइए ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग क्या है, तो आप कहोगे कि sir financial accounting, cost accounting, management accounting, ये हमारे ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग हो गए। तो ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग का ही ये पोर्शन हम आ-, यहाँ पे हम आज थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, 10 मिनट डिस्कस करेंगे और सारा कॉन्सेप्ट आपको बता देंगे कि cost of goods sold cost accounting के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे निकालते हैं हम। ठीक है, ध्यान दीजिए, जब हम कॉस्ट की बात करते हैं बेटा, तो कॉस्ट को cost accounting के पॉइंट ऑफ व्यू से तीन भागों में बांटा जाता है। कितने भागों में बांटा जाता है? तीन भागों में बांटा जाता है। और आप ये भी जान लीजिए कि आप जो भी कोई भी दुनिया का कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस बनाते हैं तो इन्हीं तीन एलिमेंट की वजह से वो आपका कॉस्ट बढ़ता भी है और इन्हीं तीन एलिमेंट की वजह से आपका कॉस्ट क्या होता है, घटता भी है। अब वो तीन एलिमेंट क्या हैं? सबसे पहले आपका आता है मटेरियल। सबसे पहले आपका क्या आता है बेटा? मटेरियल। दूसरा आपका आता है क्या? लेबर। और तीसरा आता है आपका क्या? अदर एक्सपेंस। तीसरा आपका क्या आता है बेटा? अदर एक्सपेंस, यानी मटेरियल और लेबर को छोड़कर। पॉइंट क्लियर हो गया। आप देखो कोई भी प्रोडक्ट बनाओ, जैसे अगर मैं इस चश्मे की बात करूं, इसमें ये जो डंडा आपको दिख रहा होगा, ये जो आपको प्लास्टिक दिख रही होगी या जो एक ग्लास दिख रहा होगा, ये मटेरियल है। लेकिन इस मटेरियल को असम्बल किसने किया होगा? लेबर ने ना। इस मटेरियल को असम्बल किसने किया होगा? लेबर ने। अब जब इस मटेरियल और लेबर को आप लोगों ने मिलाया तो सीधी सी बात है ये चश्मा बनकर तैयार हो गया। लेकिन अभी इस चश्मे को मार्केट में बेचना है, तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक छोटा सा नाम भी लिखा है, छोटा सा नाम भी लिखा है, उसका ब्रांड लिखा है। तो उस ब्रांड का क्या कोई कॉस्ट आया होगा कि नहीं आया होगा? हंड्रेड परसेंट आया होगा। इस चश्मे को पैक करने के लिए एक बॉक्स भी आया होगा, तो वो बॉक्स भी आपका क्या मटेरियल है? क्या वो मटेरियल है? नहीं है सर। पूछो काहे? क्योंकि मटेरियल एक ऐसी चीज़ होती है जिसका आप यूज़ कर लेते हैं, जिसका आप क्या कर लेते हैं? यूज़ कर लेते हैं। आप कोई भी प्रोडक्ट जब बनाते हो तो उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए जो भी आप यूज़ कर रहे हो ना, वो आपके लिए मटेरियल है। ध्यान से यहाँ पे समझो, जब आप मटेरियल की बात करोगे तो मटेरियल को आप फिर से तीन भागों में बांटोगे। कितने भागों में बांटोगे बेटा? तीन भागों में बांटोगे। एक होगा आपका रॉ मटेरियल, एक होगा आपका क्या, एक होगा आपका डब्ल्यू I P material, एक होगा आपका क्या, डब्ल्यू I P material, और एक होगा आपका फिनिश मटेरियल। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, फिनिश मटेरियल। सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ बेटा? तो ये मटेरियल के टाइप हो गए। रॉ मटेरियल कच्ची सामग्री, ध्यान देंगे, रॉ मटेरियल कच्ची सामग्री, डब्ल्यू I P अर्धनिर्मित सामग्री, और फिनिश का मतलब है कि ये आपकी अंतिम सामग्री है जिसको आप मार्केट में बेचने के लिए रेडी हो गए। लेकिन ये तो मटेरियल है, लेकिन अगर हम इसके कॉस्ट की बात करें, ध्यान से सुनो बेटा, जब हम इसके किसकी बात करेंगे, मटेरियल के कॉस्ट की बात करेंगे, तो मटेरियल का कॉस्ट अलग से दो भागों में बटा है। मटेरियल का कॉस्ट अलग से कितने भागों में बटा है बेटा? दो भागों में बटा है। देखो ज़्यादा लेंदी तो नहीं हो जा रहा है ना, वन बाय वन चीज़ों को समझोगे तब जाके आपको चीज़ें समझ में अब बड़े आराम से आ जाएंगी। देखो मटेरियल को कितने भागों में आपने बांटा? तीन भागों में बांटा। क्या हो गया? रॉ मटेरियल, डब्ल्यू I P और फिनिश गुड्स। अब मटेरियल कॉस्ट, इसको भी दो भागों में हम बांटेंगे, और वो दो भाग ऑलरेडी आप लोग पढ़ के आ रहे हो। ज़रा बताओ कॉस्ट को कितने भागों में बांटा जाता था फाइनेंस के अकॉर्डिंग? दो भागों में ही तो बांटते थे। एक आपका क्या हो जाता था? डायरेक्ट, एक हो जाता था आपका क्या? डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट, एक हो जाता था आपका क्या, डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट, और एक हो जाता था बेटा आपका क्या, इनडायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट। बताओ इतना कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? इतना कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं। तो ये तो हो गया आपका मटेरियल कॉस्ट और आ, आपका डायरेक्ट कॉस्ट भी हो गया और आपका इनडायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट भी हो गया। अब बात करते हैं हम अपने लेबर की। तो देखो लेबर आपके किसी भी टाइप के नहीं होते, या आप ये भी कह सकते हो कि हाँ सर लेबर का एक टाइप होता है। जैसे अगर हम लेबर की एक्सपीरियंस के आधार पे अगर हम लेबर को क्लासीफाई क्लासीफाइड करें तो आप दो तरीके से लेबर को क्लासीफाई कर सकते हो। एक स्किल्ड लेबर हो सकता है और एक दूसरा आपका क्या हो सकता है, अनस्किल्ड लेबर हो सकता है। यानी जब आप शुरुआत में पहली बार कहीं पे काम करेंगे तो आपके अंदर स्किल नहीं होगा, आपके पास नॉलेज नहीं होगा, आपके पास एक्सपीरियंस नहीं होगा, तो आपको अनस्किल्ड लेबर कहा जाएगा। लेकिन जैसे ही आपके पास दो चार साल का एक्सपीरियंस हो जाएगा तो आपको क्या, आप किस कैटेगरी में आ जाएंगे, स्किल्ड की कैटेगरी में आ जाएंगे। बात समझ में आ गई? तो अगर लेबर को अगर बांटना ही रहे तो आप दो तरीके से बांट सकते हो, एक हो गया आपका स्किल्ड लेबर और एक हो गया आपका क्या, अनस्किल्ड लेबर। और आपको अच्छे से पता है कि स्किल्ड लेबर की जो कॉस्ट होती है वो ज़्यादा होती है और अनस्किल्ड लेबर की जो कॉस्ट होती है वो आपकी क्या होती है, कम होती है। सही कह रहे हैं कि गलत कह रहे हैं? सही कह रहे हैं भाई। एक बात बताइए, जैसे आप जब घर बनवाते हैं तो एक मिस्त्री होता है और एक लेबर होता है ना। जो मिस्त्री होता है वो आपसे आठ सौ नौ सौ रुपया ले रहा है, और जो लेबर है वो आपसे तीन सौ या चार सौ रुपया ले रहा है। क्यों ले रहा है? जबकि मिस्त्री कम काम करता है और लेबर क्या करता है, ज़्यादा काम करता है। ठीक है, लेकिन वो सिर्फ अपने एक्सपीरियंस के बेस पे क्या ले रहा है, पैसा ले रहा है। ये आप देखो, इसके बेस पे पैसा ले रहा है, एक्सपीरियंस नॉलेज के बेस पे पैसा ले रहा है। ठीक है, तो अभी हम यहाँ पे लेबर की कॉस्ट को क्या करेंगे, बांटेंगे। तो लेबर की कॉस्ट को बेटा हम दो भागों में बांटते हैं। लेबर की कॉस्ट को हम कितने भागों में बांटते हैं, दो भागों में बांटते हैं। एक होता है हमारा क्या, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट, और दूसरा आपका क्या होता है बेटा, indirect labour cost. Indirect labour cost, ठीक है, कॉस्ट। ठीक, बात समझ में आ गई इतना बेटा। अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं। हाँ जी, मैं करा एक ग्लास, ध्यान दीजिए। एक्सपेंस की बात करेंगे तो एक्सपेंस का मतलब क्या होता है, लेबर और मटेरियल को छोड़ दीजिए। लेबर और मटेरियल को छोड़कर जो भी आपकी कॉस्ट होती है वो आपकी अदर कॉस्ट होती है। जैसे जैसे मैंने आपसे कहा कि जो आप चश्मे का बॉक्स रखेंगे, वो चश्मे का बॉक्स, उसकी भी तो लागत आएगी कि नहीं आएगी? उस वाले को आप क्या मानोगे, क्या ये आपका मटेरियल है, क्या वो आपका लेबर है, वो आपका क्या कहलाएगा, अदर कहलाएगा। आप घर बनवा रहे हैं तो घर बनवाने के लिए आपने नक्शा पास, आप नक्शा पास करवाएंगे, आप नगर पालिका से परमिशन लेंगे, तो वो नक्शा पास करवाना या नगर पालिका से परमिशन लेना, बदले में आपको कुछ देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? वो आपके लिए क्या कहलाएगा, मटेरियल या लेबर, क्या कहलाएगा? ल-, आपका अदर एक्सपेंस कहलाएगा, क्योंकि वो तो ना तो मटेरियल है ना तो लेबर है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि मटेरियल और लेबर से ज़्यादा अगर कॉस्ट कहीं पे लगता है तो वो आपका कहाँ लगता है, अदर एक्सपेंस में लगता है। ये आप चीज़ जानिए, ठीक है। तो इसी वजह से अदर एक्सपेंस को दो भागों में फिर से हम लोग क्या कर देते हैं, बांट देते हैं। एक होता है आपका डायरेक्ट अदर एक्सपेंस, एक होता है आपका क्या, डायरेक्ट अदर एक्सपेंस, और दूसरा आपका क्या होता है, indirect other expense, indirect other expense. ठीक है बाबू, अब ध्यान से देखो, जो आपके इनडायरेक्ट अदर एक्सपेंस होते हैं, जो आपके क्या होते हैं, इनडायरेक्ट अदर एक्सपेंस होते हैं, इनको हम अलग से चार भागों में बांटते हैं। अलग से कितने भागों में बांटते हैं, चार भागों में बांटते हैं। एक होता है आपका फैक्ट्री एक्सपेंस, एक होता है आपका क्या, फैक्ट्री एक्सपेंस, फिर एक होता है आपका ऑफिस एक्सपेंस, फिर एक होता है आपका सेलिंग एक्सपेंस, लास्ट आपका क्या होता है बेटा, डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस। देखो एक्सपेंसेस की क्लासिफिकेशन आप देखो, ध्यान से देखो, एक्सपेंसेस की क्लासिफिकेशन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। कारण क्या होता है कि हम Financial Accounting में सारे एक्सपेंस को दो ही भागों में बांट देते हैं, एक या तो डायरेक्ट मान लेते हैं या तो फिर आपको क्या मान लेते हैं, इनडायरेक्ट मान लेते हैं। लेकिन कॉस्ट अकाउंटिंग क्या कहता है, हम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट को तो मानेंगे ही मानेंगे, लेकिन हम उसको अलग से ब्रीफ क्लासिफिकेशन करेंगे। क्या करेंगे बेटा, ब्रीफ क्लासिफिकेशन करेंगे। मतलब जो आपके अदर एक्सपेंसेस भी होंगे तो इनको भी हम कितने भागों में बांट देंगे, चार भागों में बांटेंगे। पहला क्या है आपका फैक्ट्री, यानी फैक्ट्री से रिलेटेड अदर एक्सपेंस। अब आप कहोगे सर फैक्ट्री से रिलेटेड अदर, अदर एक्सपेंस क्या हो सकता है? अरे भाई फैक्ट्री में जो लाइट लग रही है, जो आपकी क्या लग रही है, लाइट लग रही है। फैक्ट्री में जो आपका मशीन है, मशीन पे जो डेप्रीसिएशन लग रहा है, जो फैक्ट्री में आ, क्या कहते हैं आपके, आपने किसी उसको रखा है, आ, गो, आ, प्यून को रखा है आपने, ठीक है, गेट के बाहर एक व्यक्ति नहीं बैठा रहता, उसको जो आप सैलरी दे रहे हो आप, ठीक है, तो वो आपका किस में आ जाएगा, फैक्ट्री एक्सपेंस में आ जाएगा।
ऑफिस में जो आपने कंप्यूटर लगा रखा है और कंप्यूटर पे जो डेप्रिसिएशन आप चार्ज कर रहे हैं, जो ऑफिस में आप स्टेशनरी यूज़ कर रहे हैं, जो ऑफिस का प्यून है उसको भी तो आप खर्चा दोगे कि नहीं दोगे? देना ही पड़ेगा। जो आपका ऑफिस का रेंट है वो आपका किस में आ जाएगा? ऑफिस एक्सपेंस में आएगा कि नहीं आएगा? तो अब फिर उसके बाद सेलिंग का देख लो। तो सेलिंग में क्या मतलब होता है कि आपको सामान को मार्केट में बेचना है। तो मार्केट में बेचने के लिए आपके पास दो विकल्प है, एक एडवर्टाइजमेंट करिए। अब एडवर्टाइजमेंट के भी कई सारे विकल्प होते हैं। आप होल्डिंग लगवा लीजिए, आप बैनर लगवा लीजिए, आप किसी सेलिब्रिटी को बुला के एडवर्टाइजमेंट करवाइए, आप डोर टू डोर सर्विस क्या कहते हैं, आप जाके फ्री सैम्पलिंग करिए। इसमें तो खर्चा आएगा कि नहीं आएगा? तो ये इस तरीके के खर्चे आपके क्या कहलाएंगे? सेलिंग एक्सपेंस कहलाएंगे। डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा? जो आपके गोडाउन से सामान निकल के कस्टमर के पास जो सामान पहुंच रहा है उसके बीच का जो खर्चा है, भाई जो डिलीवरी बॉय है उसको तो सैलरी दोगे कि नहीं दोगे? तो सैलरी देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? देना पड़ेगा। जो आपने गोडाउन रखा है, गोडाउन का काम क्या है भाई? डिस्ट्रीब्यूशन का ही तो काम आएगा। तो उस गोडाउन की लाइटिंग, उस गोडाउन का रेंट, वो आपका किस में जाएगा? डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस में ही जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? अभी तक हम फाइनेंशियल को क्या करते थे कि सिर्फ एक्सपेंस को दो ही लेवल में पढ़ते थे, डायरेक्ट हो गया और क्या हो गया आपका इनडायरेक्ट। लेकिन कॉस्ट ने हमको ये बताया कि सर एक्सपेंसेस के अलग पोर्शन भी होते हैं, ठीक है। और इसकी जो कंप्लीट नॉलेज आप लोग प्राप्त करेंगे वो आप अगले सेमेस्टर में प्राप्त करेंगे, यानी थर्ड सेमेस्टर में प्राप्त करेंगे। लेकिन फिर भी ये चीज़ें आप लोगों को जानना बहुत आवश्यक है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? अब जहाँ से हमने आपकी शुरुआत की थी क्लास की कि भैया हमको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कैसे पता चलेगा, तो अब देखो इसका फॉर्मूला देखो ध्यान से। जितने भी बेटे आपके प्राइम कॉस्ट हैं, मतलब जितने भी आपके डायरेक्ट कॉस्ट हैं, क्या बोला मैंने, जितने भी हमारे क्या हैं बेटा डायरेक्ट कॉस्ट हैं, इन सारे डायरेक्ट कॉस्ट को आपको जोड़ देना है। इन सारे डायरेक्ट कॉस्ट को आपको क्या कर देना है, जोड़ देना है। तो सर क्या जोड़ने से हमारा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाएगा? आंसर है नहीं, अभी नहीं आएगा। क्योंकि जब आप इन सारे डायरेक्ट कॉस्ट को जोड़ेंगे तो जो बैलेंस निकल कर आएगा उस बैलेंस को हम कहेंगे आपका प्राइम कॉस्ट कहेंगे। क्या कहेंगे बेटा? प्राइम कॉस्ट कहेंगे, यानी मूल लागत। क्या कहेंगे आपका? मूल लागत। और मूल लागत का मतलब क्या होता है कि सर इसके बिना हमारा काम ही नहीं होगा। और जो बचे हैं आपके, अब देखो बचे क्या क्या हैं, इनडायरेक्ट मटेरियल बचा है, इनडायरेक्ट लेबर बचा है और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस बचे हैं। ये तो कॉन्सेप्ट है ना। डायरेक्ट डायरेक्ट सारे निपट गए कि नहीं निपट गए? और इनको हमने जोड़ा तो ये हमारा क्या निकल के आ जाएगा, प्राइम कॉस्ट। ठीक है, अब इस प्राइम कॉस्ट में जब हम फिर से सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंस को घट जोड़ देंगे सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंस को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो आखिरी में फिर जो बैलेंस आएगा वो फिर आपका आ जाएगा क्या, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड आ जाएगा। क्या आ जाएगा बेटा आपका, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड आ जाएगा। ठीक है, चलो लिखा देते हैं। बताओ इसने में किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? अगर कोई सवाल अगर आपको पूछना है तो वो आप पूछ सकते हैं। हम्म, कोई सवाल, कोई दिक्कत? चलें आगे। हम्म, सवाल है? अच्छा क्या बेटा आई है, W I P, work in progress. ठीक है, चलिए आगे देखेंगे। अब देखिए किसी ने पूछा कि what is the formula of the prime cost, आपके पास आंसर है कि नहीं है? क्या है answer? All, all expenses, all expenses related to direct, related to direct मतलब direct material cost, direct material cost, फिर डायरेक्ट लेबर कॉस्ट, फिर प्लस आपका डायरेक्ट एक्सपेंस कॉस्ट। ठीक है बेटा, समझ में आ गया? समझ में आ गया? एक चीज़ मेरा आपसे छोटा सा सवाल है, इसका अगर आपने जवाब दे दिया तो मैं जानूँगा कि आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं। ठीक है बेटा, ये जो डब्ल्यू आई पी शब्द आपको दिख रहा है, ठीक है, ये डब्ल्यू आई पी ये किस एलिमेंट से रिलेट करेगा? आपके सामने ऑप्शन है फैक्ट्री, ऑफिस, सेलिंग, डिस्ट्रीब्यूशन। मतलब सारे ध्यान से सुन रहे हो, हैं? बहुत सुंदर। अच्छा, पा-, देखो मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था, ठीक है, पार्टी वार्टी का शब्द नहीं, नाम नहीं लेंगे, अभी मैंने कुछ कहा नहीं है। ठीक है, वेरी गुड, इसका मतलब पढ़ रहे हो सारे। चलो, तो फैक्ट डब्ल्यू आई पी आपका रिलेट करेगा किससे बेटा? फैक्ट्री से, वेरी गुड। चलो फिनिश गुड्स बेटा किससे रिलेट करेगा? चलो ये बताओ, फिनिश्ड मटेरियल या फिनिश गुड्स किससे रिलेट करेगा? देखो चार, अच्छा, फिनिश गुड्स किससे रिलेट करेगा? फिर से मैंने नहीं बोला, अच्छा है, सेलिंग से रिलेट करेगा। मतलब इसका सुनिए ध्यान से, अगर कभी भी आपको ओपनिंग डब्ल्यू आई पी दे दे या क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी दे दे, जैसा कि क्वेश्चन दे सकता है, या ओपनिंग फिनिश गुड्स दे दे या क्लोजिंग फिनिश गुड्स दे दे, तो ऐसा नहीं कि हौहा के माइनस कर देना है, आपको उनके एलिमेंट के साथ उसको माइनस करना है। यानी अगर डब्ल्यू आई पी है तो वो आपका किस में चला जाएगा, फैक्ट्री के साथ जाएगा। और अगर आपका, अ, फिनिश है तो वो फिर किसके साथ जाएगा, सेलिंग के साथ जाएगा। लेकिन sir what about the raw material, इसके बारे में तो आपने बताया ही नहीं। अरे रॉ मटेरियल मतलब कच्ची सामग्री, क्या बिना कच्ची सामग्री के कोई सामान स्टार्ट हो पाएगा? तो इसका मत इसका मतलब कि ये तो बेटा आपके लिए डायरेक्ट ही होगा ना, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, ये तो आपके लिए क्या होगा, डायरेक्ट ही तो होगा ना। तो इसीलिए मैंने रॉ मटेरियल का नाम ही नहीं लिया। क्यों? क्योंकि ये आपके सीधे किस में जाएगा, प्राइम कॉस्ट में जाएगा, मतलब आपके मटेरियल कॉस्ट में ये आपका क्या होगा, चला जाएगा। ठीक है बेटा, समझ में आ गया। तो प्राइम कॉस्ट हमने जान लिया। अब प्राइम कॉस्ट के बाद क्या करेंगे बेटा, ध्यान दीजिएगा, ध्यान देंगे। प्राइम कॉस्ट के बाद हम ऐड करेंगे, क्या ऐड करेंगे sir, add all expenses, all expenses related to, related to factory, all expenses related to the factory, मतलब जो भी आपके फैक्ट्री से रिलेटेड खर्चा होगा वो सब हम इसमें क्या कर देंगे बेटा, जोड़ देंगे। ठीक है, और, और क्या जोड़ेंगे, ऐड ओपनिंग डब्ल्यू आई पी, और लेस क्या कर देंगे, क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी। ठीक है, इसके बाद जो आपका ये बैलेंस आएगा बेटा, इसके बाद जो आपका क्या आएगा, ये बैलेंस आएगा जोड़ने पर, इसको हम कहेंगे आपका फैक्ट्री कॉस्ट कहेंगे। क्या कहेंगे आपका, फैक्ट्री कॉस्ट कहेंगे। बात समझ में आ गई? देखो अभी भी आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड नहीं आया है, अभी सिर्फ क्या आया है, फैक्ट्री कॉस्ट आया है। लेकिन अगर आप देखो तो आप हर एक एलिमेंट को धीरे धीरे क्या करते जा रहे हो, एडजस्ट करते जा रहे हो। ठीक है, अब इसके बाद फिर हम ऐड करेंगे आपका क्या, all expenses ऑल एक्सपेंसेस रिलेटेड टू, बताओ कौन सा, ऑफिस बेटा, all expenses related to office, ठीक है। उसके बाद अब इसी में आप ऐड करिए, सारा एक साथ ऐड कर दे रहे हैं, ठीक है। Add opening finish goods less closing finish goods, फिर अब क्या ऐड करेंगे, ऐड सेलिंग एक्सपेंसेस लेस करेंगे, सॉरी फिर से ऐड करेंगे डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस, ठीक है, इसको भी ऐड करेंगे। इसके बाद अब जो बैलेंस आएगा उसको हम कहेंगे बेटा आपका क्या, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड, ठीक है, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड। अब इसी में जब हम अपना प्रॉफिट ऐड कर देते हैं, इसी में बाबू जब हम लोग क्या ऐड कर देते हैं, अपना प्रॉफिट ऐड कर देते हैं, प्रॉफिट ऐड करने के बाद जो बैलेंस आता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, सेल प्राइस कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, सेल प्राइस कहते हैं, ठीक है। तो सेल प्राइस कैसे निकलता है आपका, अगर आप देखो यहाँ से फॉर्मूला फेक फिर बन रहा है। सेल प्राइस का एक फॉर्मूला होता है कि cost of good sold plus profit, ठीक, नोट हो गया बेटा। तो ये था आपका कॉस्ट के according cost of good sold को फाइंड आउट करना। अब मुझे पता है कि आपके छोटे से दिमाग में बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज हो गई है, लेकिन बेटा हम्म, क्या फॉर्मूला सेल, भाई सेल प्राइस का क्या फॉर्मूला होगा, cost of good sold plus profit, क्या आ जाएगा, सेल प्राइस, ठीक। अब अगर किसी बच्चे को कोई भी सवाल पूछना है तो वो आप पूछिए बड़े प्यार से।
कौन सा? हाँ देखिए, स- एक बात बताइए, जो हम मार्केट में सामान बेचते हैं, आपको भी पता होगा कि जो चीज़ आपके पास ओपनिंग है, जैसे मान लीजिए आपने आज, आज आपके पास पाँच आलू है, ठीक है, आपने दिन भर में तीन आलू बेच दिया तो बचा कितना? दो आलू। अगली बार आपके पास फिर से पाँच आलू आ गया, टोटल आलू आपके पास कितना है? सात। टोटल आलू कितना है? सात। तो आप सबसे पहले कौन सा बेचना चाहेंगे, जो आज खरीदा है आलू या जो कल वाला आलू है? उसको आप पहले निपटाना चाहेंगे ना, तो इसीलिए ओपनिंग को क्या कर दिया जाता है, ऐड कर दिया जाता है। क्लोजिंग अभी आप ही के पास है तो उसका तो प्रॉफिट आपके पास आ ही नहीं सकता ना। एक बात बताइए, आप लोगों ने जब मैं आपको ए एस टू पढ़ा रहा था, याद है किसी को? याद है A S two, valuation of stock? तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि जो मार्केट प्राइस होती है या जो आपकी कॉस्ट प्राइस होती है, इन दोनों में से जिसकी भी वैल्यू कम होगी उसी को हम आपकी कॉस्ट मान लेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे कुछ नए बच्चे हैं, ज़रा देखेंगे ध्यान से, एक मार्केट वैल्यू आपके पास स्टॉक की दस हज़ार रुपये है, ठीक है, और इसकी कॉस्ट वैल्यू मान लीजिए आठ हज़ार रुपये है। तो जब रिकॉर्डिंग की बात की जाएगी अकाउंटिंग के कॉन्सेप्ट के अनुसार, तो आप दस हज़ार पे रिकॉर्ड करेंगे या आठ हज़ार पे रिकॉर्ड करेंगे? अगर आप लोगों ने दस पे रिकॉर्ड किया तो इसका मतलब आपसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है। तो का है? कारण ये है कि आप फिर कंजर्वेटिव रूल को फिर भूल जा रहे हो ना। कंजर्वेटिव रूल क्या कहता था कि फ्यूचर में होने वाले प्रॉफिट को आपको इग्नोर करना है और फ्यूचर में होने वाले लॉस को आपको तुरंत रिकॉर्ड कर लेना है। तो आप आठ दस हज़ार पे रिकॉर्ड कर रहे हो, यानी आपको ये अनुमान हो रहा है कि हमको दो हज़ार और ज़्यादा मिल जाएगा। आपको, आप इस आधार पे नोट कर रहे हो ना कि आपको दो हज़ार ज़्यादा मिल जाएगा। अरे अच्छा एक बात बताओ, इस बार मार्केट वैल्यू आठ हज़ार है और इस बार आपकी कॉस्ट वैल्यू दस हज़ार है, अब बताओ किस पे रिकॉर्ड करोगे, आठ हज़ार पे कि दस हज़ार पे? फिर गलती कर दिए, इस बार किस पे रिकॉर्ड करोगे? आठ हज़ार पे। यानी मार्केट वैल्यू या फिर आपकी cost value, whichever is a less, whichever is a less, जो कम होगी, जो कम होगी उसी पे आपको रिकॉर्ड करना है। मतलब एक चीज़ जानिए, जब आपको, आप ऐसे समझो कि मार्केट वैल्यू और कॉस्ट वैल्यू छोड़ो, ये मान लीजिए, चलिए मान लीजिए हम्म, नहीं, एक एग्जांपल, बॉयज़ कोई नहीं बैठा ना, नहीं तो एग्जांपल मैं उस पर देता। अच्छा एक बात बताइए, आप लोगों की अपेक्षाएँ ज़्यादा होती हैं कि कम होती हैं? और अगर आप अपनी अपेक्षाएँ ज़्यादा रखते हैं तो आपको दुख भी तो उतना ज़्यादा होता है। उम्मीद ही मत करो कि सर हमको इतना ज़्यादा मिलेगा, पहले से ही क्या सोचो कि सर हमको मिलेगा ही नहीं। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको लॉस कम होगा और आपको हर्ट कम होंगे। आप इग्नोर, इग्नोर नहीं कर रहा हूँ बेटा ना, आप, आप स्वयं सोचो, अगर आप ज़्यादा सोचेंगे तो ज़्यादा सोचने पे अगर वो चीज़ें नहीं हुई तो आपको दुख होगा कि नहीं होगा? तो बेटा प्रॉफिट के बारे में कम सोचो ना, काम के बारे में ज़्यादा सोचो। अब आप ये सोचो, अब आप ये सोचो, एक मिनट, अब आप ये सोचो कि महीने का अगर हम एक लाख कमाएँ तो कितना मज़ा आ जाए, और काम तुम दसों रुपया वाला नहीं कर रहे हो। <laughs> तो बस सोच वही चीज़ है ना। अब जैसे हम यहाँ पे पढ़ा रहे हैं बच्चों को, तो मैंने आपसे कहा कि बेटा आपकी एक महीने की फ़ीस पंद्रह सौ रुपया है। अब हम ये सोचें कि यार क्या पता कोई बच्चा हमको दो हज़ार दे दे, कोई बच्चा हमको तीन हज़ार दे दे। अरे वो मैक्सिमम ही आपको पंद्रह सौ देगा, लेकिन हाँ अगर उसके पेरेंट्स आ गए और ये कह दें कि सर कुछ वो कम कर दीजिए, तो लॉस हो गया कि नहीं हो गया? तो आपको अपनी एक्सपेक्टेशन फिर से तुरंत क्या करनी पड़ेगी, कम करनी पड़ेगी ना, क्योंकि अगर आपने अपनी एक्सपेक्टेशन बढ़ा रखी है तो फिर आपको फिर से क्या होने लगेगा, लॉस। और बिजनेस क्या कहता है, I am work only for the profit, I am not work for the loss. मैं प्रॉफिट के लिए काम करूंगा, लॉस के लिए नहीं। मेरा जो सेल प्राइस है उसमें कितना कॉस्ट है ये मुझे पता है, और मुझे वो कॉस्ट कैलकुलेट करने के लिए हेल्प कौन करेगा, ये कॉस्ट शीट जो मैंने आपको बताई है। इस वाले पूरे फॉर्मेट को बेटा हम लोग बड़े प्यार से नाम देते हैं कॉस्ट शीट का। इसी को हम लोग कॉस्ट शीट कहते हैं। जब आप लोग थर्ड सेमेस्टर में आओगे तो यही इकलौता सवाल दस नंबर का आएगा, इकलौता सवाल दस नंबर का आएगा जो आप लोगों ने खेल खेल में इग्नोर कर दिया है, मुझे पता है। दस नंबर का इकलौता सवाल आएगा ये, जान लीजिए, ठीक है। हम्म, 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 हाँ हाँ हाँ, सब कॉस्ट सारी प्लस होगी बेटा, हाँ सारी जोड़े। अब भाई एक बात बताइए, आप किसको कैसे इग्नोर कर सकते हैं? जैसे मान लीजिए मेरे पास ये बिक्स का ये रैपर है, तो इस रैपर पे कितने का रैपर होगा, जितने का भी होगा, मान लीजिए दस पैसे का है, तो ये दस पैसा बिक्स की कॉस्ट में जुड़ेगा कि नहीं जुड़ेगा? जुड़ेगा। तो वो सारा जुड़ जुड़ कर ही तो सेल प्राइस निकलेगा। अब एक बात बताइए, इसको आपने एक में ख़रीदा, आप क्या हैं, कस्टमर हैं, तो आपने इसको एक में ख़रीद लिया। अब मान लीजिए अगर आपको इसको बेचना पड़े, ठीक है, एज अ बिजनेसमैन, तो आप उसको कितने में बेचोगे? एक में बेचोगे या डेढ़ रुपए में बेचोगे या एक से ज़्यादा में बेचोगे? एक से ज़्यादा में बेचोगे, भले दस पैसा मिले, भले बीस पैसा मिले। क्यों? क्योंकि आपके आने जाने का भी तो कॉस्ट उसमें शामिल है बेटा, ये भी तो आप चीज़ें समझो। आप बीइंग अ बिजनेसमैन कभी भी लॉस नहीं कमाओगे, ये आप जानो बेटा। और अगर आप लॉस कमा रहे हैं तो you are not a businessman. आप ये, मैं दस रुपये के ये जो कुल्हड़ चाय मंगाता हूँ, इसमें क्या लगता है कौन कौन सी कॉस्ट शामिल होगी? चाय की कॉस्ट तो होगी ही होगी बेटा, कुल्हड़ की भी कॉस्ट है, जिस लेबर ने बनाया है उसकी भी कॉस्ट है, जिस गैस पे बना है उसकी भी कॉस्ट है, जो उसमें आ, क्या कहते हैं आपका जिस जगह पे बनाया गया होगा उसके रेंट की भी इसमें कॉस्ट शामिल होगी, तभी जाके ये दस रुपए की पड़ रही है। ठीक है, तभी जाके ये दस रुपए की पड़ रही है, वरना अगर देखा जाए इस, इसकी जो एक्चुअल कॉस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा एक रुपये की कॉस्ट है। हम एक रुपया चाय का देते हैं और बाकी नौ रुपये में हम प्रॉफिट भी देते हैं और साथ ही साथ अन्य कॉस्ट भी देते हैं। कॉन्सेप्ट समझो ना, घरे में घर की चाय जो रहती है, आप लोग एक लोटा भर जो चाय पीते हो उसके लिए एक रुपये भी आप नहीं देते हो। <laughs> कितने लोग एक गिलास चाय पीते हैं? <laughs> ठीक है, चलो आगे देखेंगे। मेरे ऊपर पर्सनल कमेंट हो जाता है तो बात खत्म। चलो बेटा समझ में आ गया बेटा इतना सारा कॉन्सेप्ट, चलो आगे देखेंगे। आइए फटाफट बाकी चीज़ों को समझ लेते हैं। हाँ, एक फॉर्मूला यहाँ पे, आ, कुछ फॉर्मूले आप लोग लिख लीजिए यहाँ पे। अच्छा, ये फॉर्मूले आप लोगों के काम आएंगे, इसलिए बहुत ध्यान से लिखिएगा इसको। पहला पॉइंट लिखिए, टोटल परचेज। फॉर्मूला लिखिए बेटा, कैश परचेज प्लस, बस बस अभी दो तीन फॉर्मूले और बढ़ेंगे ना उसमें। क्रेडिट परचेज बेटा, नेट परचेज, इसका फॉर्मूला है आपका total purchase minus purchase return, purchase return. अच्छा, रिटर्न का एक और नाम है आउटवार्ड। ठीक है बेटा, अक्सर बच्चे इसको कंफ्यूज, कंफ्यूज हो जाते हैं, लिखा रहता है रिटर्न आउटवार्ड, आप कहते हैं सर ये क्या है, और क्लास अलेवेंथ में आप लोगों ने इसकी गलती बहुत की होगी, लेकिन इस बार मत करिएगा। ठीक है बेटा, टोटल सेल इसका फॉर्मूला है आपका cash sale plus credit sale, ठीक। किसी ने पूछा कि नेट सेल का फॉर्मूला बताओ, नेट सेल का फॉर्मूला वही होगा जो आपने अभी अभी सोचा। क्या होगा फॉर्मूला बेटा? हाँ बस एकदम करेक्ट है, total sale minus sale return. अच्छा, सेल रिटर्न का एक और नाम है रिटर्न इनवर्ड, इनवर्ड, ठीक है बेटा। उसके बाद एक फॉर्मूला होता है आपका सी ओ जी एस का, अभी अभी शुरुआत में ही आप लोगों ने देख लिया उसे, क्या था? Opening stock plus net purchase, और नेट परचेज कैसे आएगा पता चल गया ना, plus all direct expense, all direct expense, और आखिरी में माइनस किससे, क्लोजिंग स्टॉक से बेटा, ठीक है। उसके बाद एक फॉर्मूला आता है कैलकुलेट जीपी, इसका भी फॉर्मूला देख लीजिए। जीपी का फॉर्मूला क्या है बेटा? Net sale minus C O, C O G S, ठीक है, net sale minus C O G S, ठीक है। नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है बेटा GP plus all, all indirect income minus all indirect expenses, all indirect expenses, ठीक है बेटा। फॉर्मूला सब लोग प्यार से नोट कर लीजिए अच्छे से। अब सवाल दिया जाए, फॉर्मूला तो दे दिया हमने, सवाल दिया जाए, जल्दी नोट करिए।
हम्म, चलें चलें भैया, चलिए लिखेंगे कैलकुलेट, तो बेटा लिखो calculate GP, calculate GP, COGS and NP. बस तीन चीज़ें आपको निकालनी है, बस तीन चीज़ें। अरे और क्या, जीपी, सीओजीएस और एनपी, बस है। नेट प्रॉफिट बेटा, ठीक है, नेट प्रॉफिट, ठीक। देखो लिखो ज़रा, cash sale, cash sale 2 lakh, credit sale 80% of cash sale, ठीक है, क्रेडिट सेल आपका 80% of cash sale, cash purchase, cash purchase 50% of, 50% of net sale, 50% of net sale, credit purchase, credit purchase 20,000, return inward 5,000 and outward, return outward 2,000, opening and closing stock 2,000 है total, opening and closing stock, opening and closing stock 20,000 and 30,000, direct wages.
Direct wages 20,000, salary 5,000, rent 2,000। बस देखो मेरा दिल कितना अच्छा है, मैंने एक छोटा सा सवाल दिया। तो मंगना वाला काम कब तक करोगे? हैं? कभी पेज, कभी कलम, कभी दवात, मांग भी किससे रही हैं? जो, जो बेचारा खुद एक कॉपी में 3 सब्जेक्ट लिख कर बैठा है, वही तो कह रहे हैं। चलिए कोई बात नहीं, आइए नोट के। चलिए देखिए, इसमें आपको 3 चीज़ें निकालनी है, जीपी है, सीओजीएस है, एनपी है। हाँ, इस पे मैं ल-, कह सकता हूँ कि अगर आप लोगों ने इसको सॉल्व कर लिया पूरा तो मैं आप लोगों को एक एक समोसा खिलाऊँगा जिसने भी सॉल्व किया, पक्का। चलिए अच्छा, हम सॉल्व कराएँ? कराएँ? वो नथुराम वाला समोसा है ना, जो बरगद के पेड़ के पास लगता है। आइए देखते हैं, सबसे पहले क्या निकालेंगे बेटा? जीपी। देखो जीपी का फॉर्मूला आपको पता होगा, अभी अभी बताया क्या है, net sale minus C O G S, यानी सबसे पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, नेट सेल निकालना पड़ेगा। और नेट सेल का फॉर्मूला क्या है, माइनस सेल रिटर्न। देखो सेल रिटर्न तो हमको बड़े प्यार से दिख रहा है, कितना इनवर्ड कितना है बेटा, 5000। सेल रिटर्न 5000 दिख गया, लेकिन अभी टोटल सेल नहीं निकला। अच्छा, टोटल सेल का फॉर्मूला क्या है, cash sale plus credit sale. तो कैश सेल हमको दिख रहा है 2 लाख रुपया और क्रेडिट सेल हमको दिख रहा है 80% ऑफ द कैश सेल। तो बेटा 2 लाख का 80% यानी 1,60,000, इसको हमने जोड़ दिया और माइनस कर देंगे सेल रिटर्न कितना बेटा, 5000। बेटा नेट सेल आ गया कि नहीं आ गया, यानी 3,60,000 माइनस 5,000 करेंगे तो 3,55,000 आ गया कि नहीं आ गया। सिंपल सा ही तो फॉर्मूला था, 3,55,000। अब सी ओ जी एस निकालेंगे।
बेटा तीन लाख साठ हज़ार, तीन लाख साठ हज़ार में से पाँच हज़ार घटाएंगे, हमको लगता है तीन लाख पचपन हज़ार आएगा। अब आपको लगता है कि अगर आपका अलग है तो कुछ बताइए हमें। आइए सी ओ जी एस देखते हैं। सी ओ जी एस, अब सी ओ जी एस का फॉर्मूला क्या है? कहता है opening plus net purchase, opening plus क्या बेटा, net purchase plus direct expense और माइनस क्या, क्लोजिंग स्टॉक। ओपनिंग और क्लोजिंग तो पता है हमको, डायरेक्ट एक्सपेंस भी हमको दिख रहा है, ये किसके नाम से, वेजेस के नाम से। लेकिन सबसे ज़्यादा सरदर्द आपको किस पे करेगा, ये नेट परचेज। तो यानी नेट परचेज आपको निकालना पड़ेगा। और नेट परचेज का फॉर्मूला क्या है बेटा, किसी को याद है? जी, तो बेटा नेट परचेज का फॉर्मूला क्या है आपका? Total purchase minus purchase return. वहाँ गलती नहीं बेटा, कल हमारी माता जी हमसे कह रही हैं कि बेटा, हम कहे हाँ, कहीं होकरे के यहाँ समोसा ले आइए। तो हम दो मिनट, दो मिनट सोच में पड़ गए कि साला हम समोसा कहाँ से लाएं। <laughs> तो फिर हम कहे कि अच्छा कौन सा वाला, कहीं अरे जो परसों लाए थे, अच्छा याद आ गया, हाँ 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 ठीक, हम होकरे के यहाँ से लेते आएंगे। <laughs> ठीक है, तो तारीख से याद आता है कि हम कहाँ का समोसा लेके घर पहुँचे हैं। चलिए आइए, तो टोटल परचेज आपको निकालना पड़ेगा। फॉर्मूला क्या था, cash purchase plus credit purchase. तो ये कहता था कि fifty percent of the net sale, खोजो नेट सेल कहाँ है, ये रहा तीन लाख पचपन हज़ार। अब तीन लाख पचपन हज़ार का फिफ्टी परसेंट, तीन लाख पचपन हज़ार का फिफ्टी परसेंट यानी एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ। ये आपका कैश परचेज आया है एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ प्लस अभी क्रेडिट परचेज बाकी है, और क्रेडिट परचेज कहता क्या है, कितना है, बीस हज़ार, जोड़ लियो फिर खट दे और माइनस कर दो परचेज रिटर्न। तो परचेज रिटर्न कितना था तुम्हारा, दो हज़ार, परचेज रिटर्न है आपका दो हज़ार। तो three lakh seven, one lakh seventy seven thousand five hundred plus twenty thousand minus two thousand, answer आ गया one lakh ninety five thousand five hundred. लीजिए अब जल्दी से बेटा ओपनिंग बता दीजिए मुझे। ओपनिंग है आपका कितना, बीस हज़ार।
नेट परचेज अभी अभी आ गया one lakh ninety five thousand five hundred plus wages के नाम पे बीस हज़ार और माइनस क्लोजिंग स्टॉक कितना है आपका तीस हज़ार। ठीक है बेटा, बीस में, अ, बीस में से तीस क्या माइनस दस, मतलब वो माइनस दस हो गया, इधर से गया तो इधर बचा दस, यानी दो लाख पच, दो लाख पचपन हज़ार पाँच सौ। चेक कर लो, बीस हज़ार प्लस बीस हज़ार माइनस तीस हज़ार प्लस वन नाइन। आज मेरे सर अगर मेरे सामने होते ना बहुत खुश होते, कहते कि बेटा तुम्हारी मैथवा बढ़ गई है, सुधर गई है। चलो कोई बात नहीं, दो लाख पचपन हज़ार पाँच सौ तो हमारा क्या आ गया बेटा, सी ओ जी एस आ गया। अब जी पी आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? जी पी आ जाएगा ना, लाओ निकाल दें। अच्छा एन पी भी आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? शायद क्या होता है बेटा, जी हाँ नेट सेल कितना है बेटा? नेट सेल है तीन लाख पचपन हज़ार। ये देखो बेटा one lakh nine forty nine thousand five hundred, one lakh forty nine thousand five hundred. अब एन पी तो one lakh forty nine thousand five hundred ये जी पी हो गया। अच्छा कोई इनडायरेक्ट इनकम है क्या? चेक करो, कोई इनडायरेक्ट इनकम कहाँ दिख रही है? नहीं दिख रही है। हाँ इनडायरेक्ट एक्सपेंस दिख रहा है पाँच हज़ार सैलरी के नाम पे और दो हज़ार रेंट के नाम पे, डायरेक्ट सात हज़ार घटा दो। लो आ गया मेरा एनपी, जिसका था तुम्हें इंतज़ार वो घड़ी आ गई। कितना आ गया बेटा? One lakh forty two thousand five hundred, ये हो गया आपका एनपी, खत्म। क्या देखना है? नेट प्रॉफिट का, ये रहा नेट प्रॉफिट का फॉर्मूला, जीपी प्लस ये रहा ना, ठीक है बेटा। अब हम आपको बताते हुए बड़ा फक्र महसूस कर रहे हैं, कल आपसे जर, कल आपका जर्नल एंट्री स्टार्ट होगा। हम्म।
One lakh ninety five.
मैं बोल रही थी ये ये नाइन फाइव फाइव ये वन नाइन फाइव।
टू थाउजेंड घटाए थे क्या? वन सेवन,
मेरा
एक तो वही हाल है कि मेरा बस चलता तो टांग देता तेरे माथे पर सूरज को एक बिदिया की तरह, लेकिन मैं ज़माने में अंधेरे के खिलाफ हूँ। वही हाल हुआ है। मतलब मेरा सही था तो मेरे साथ, मेरा गलत हुआ तो मेरे से हट गए। चलिए कल आपका जर्नल एंट्री क्या होगा, स्टार्ट होगा। फिलहाल आज के लिए मुझे इस लेक्चर के लिए अलविदा करिए और मिलेंगे कल। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। जय भोलेनाथ।